संज्ञा के भेद। नंबर वन, व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिन संज्ञा शब्दों से किसी विशेष प्राणी, व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नामों का बोध हो, उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा में किसी विशेष प्राणी, विशेष व्यक्ति, विशेष वस्तु, विशेष स्थान के नामों का पता चलता है। जैसे ही हमें किसी विशेष व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान का पता चले मतलब हमें जान लेना चाहिए कि वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। जैसे ताजमहल आगरा में है, मोहन दिल्ली गया। ताजमहल एक विशेष इमारत का नाम है, आगरा एक विशेष शहर यानी स्थान का नाम है, मोहन एक विशेष व्यक्ति का नाम है, दिल्ली एक विशेष स्थान का नाम है। अतः ये सभी व्यक्तिवाचक संज्ञा हैं। कुछ विशेष निम्नलिखित शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा हैं। क, किसी भी व्यक्ति का नाम। राम, मोहन, रमा, राधा आदि। किसी भी व्यक्ति का नाम क्या होता है? व्यक्तिवाचक संज्ञा होता है। ख, किसी भी नदी, सागर या पर्वत का नाम। गंगा, हिंद महासागर, हिमालय आदि। किसी भी नदी, सागर या पर्वतों के नाम क्या होते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा होते हैं। ग, दिनों, महीनों तथा त्योहारों के नाम। रविवार, जनवरी, चैत्र, होली आदि। ये सारे नाम व्यक्तिवाचक संज्ञा है। दिन, महीने तथा त्योहारों के नाम भी व्यक्तिवाचक संज्ञा में आते हैं। नंबर टू, जातिवाचक संज्ञा। जिन संज्ञा शब्दों से एक ही जाति के सभी व्यक्तियों, प्राणियों, वस्तुओं, स्थानों आदि का बोध हो, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा में हमें किसी विशेष प्राणी, व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नामों का बोध होता था और जातिवाचक में हमें एक ही जाति के सभी व्यक्तियों, प्राणियों, वस्तुओं, स्थानों आदि के नामों का पता चलता है। जैसे फूल मत तोड़ो, पक्षी उड़ते हैं, जंगल में पशु रहते हैं। यहाँ फूल, पक्षी और पशु जातिवाचक संज्ञा है। ऊपर लिखे वाक्यों में फूल, पक्षी, जंगल तथा पशु अपनी पूरी जाति का बोध करा रहे हैं, इसलिए ये जातिवाचक संज्ञा है। फूल, पक्षी और पशु तो तरह तरह के होते हैं, लेकिन अगर उनका नाम लिया जाए, जैसे कुत्ता भौंकता है तो कुत्ता क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा, क्योंकि वो किसी विशेष प्राणी के नाम है। लेकिन यहाँ कुत्ता नहीं बोला जा रहा है, यहाँ पर पशु बोला जा रहा है। तो पशु एक जाति है, पशु में बहुत सारे तरह तरह के जानवर आ जाते हैं। ध्यान दीजिए, व्यक्तिवाचक संज्ञा एक नाम विशेष का बोध कराती है, किंतु जातिवाचक संज्ञा संपूर्ण जाति का बोध कराती है। नंबर थ्री, भाववाचक संज्ञा। जिन संज्ञा शब्दों से भाव, गुण, दशा आदि के नामों का बोध हो, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। भाववाचक संज्ञा में हमें भाव, गुण, दशा आदि के नामों का पता चलता है। जहाँ भी भाव, गुण, दशा आदि के नाम होंगे, मतलब वो भाववाचक संज्ञा है। जैसे अच्छाई, बुराई, बचपन, लंबाई, सुंदरता आदि। तो अच्छाई, बुराई, बचपन, लंबाई, सुंदरता, ये सब क्या है? भाव, गुण और दशा है। तो ये क्या है? भाववाचक संज्ञा। नेक्स्ट नंबर फोर, समूहवाचक संज्ञा। जिन संज्ञा शब्दों से समुदाय, समूह या झुंड के नामों का बोध हो, उन्हें समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। समूहवाचक संज्ञा में हमें समुदाय, समूह या झुंड का बोध हो, जहाँ पे ढेर सारे ग्रुप हो, वो क्या है? समूहवाचक संज्ञा है। जैसे कक्षा, सभा, भीड़, सेना आदि। यहाँ पे कक्षा छात्र छात्राओं का सभा व्यक्तियों का समूह है। भीड़ भी तरह तरह लोगों के समूह है। सेना हमारे सैनिकों का, जवानों का समूह है। तो ये सारे समूह क्या होंगे? समूहवाचक संज्ञा कहलाएंगे। नंबर फाइव, द्रव्यवाचक संज्ञा। जिन संज्ञा शब्दों से किसी धातु, पदार्थ या द्रव के नाम का बोध हो, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। द्रव्यवाचक संज्ञा में हमें किन किन नामों का बोध होगा? किसी धातु, किसी पदार्थ या द्रव के नामों का बोध हो, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे पानी, सोना, लोहा आदि। पानी हमारा द्रववाचक संज्ञा में हो जाएगा। द्रव जो लिक्विड होते हैं, जितने लिक्विड फॉर्म होते हैं। द्रव में और भी क्या हो सकते हैं, जैसे दूध हो गया, पानी हो गया, चाय हो गया, ये सब क्या हो जाएंगे? द्रवों के नाम। नेक्स्ट है सोना, लोहा, चांदी, ये सब हो जाएंगे हमारे धातु के नाम। ये सारी चीज़ें धातु में आते हैं। फिर पदार्थ में हमारे आ जाएंगे चावल, गेहूं, दाल, ये सब पदार्थों के नाम हैं।